हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू माई चैनल इस वीडियो में बात करेंगे डिट्रिप्लेस भी जूनियर कलक के बारे में पोस्ट कोड रहेगी 19 बटा 15 और रिजल्ट आपका आउट हो गया है देखें आपकी कितनी रही है कट ओफ आप ओफिशियल जाके भी रिजल्ट चैक कर पाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट से उसे पहले मैं बता दूं कि अगर भी किसी का रॉलंबर नहीं अगर किसी के पास है या फिर किसी को नहीं पदा चल रहा है तो डिट्रिप्लेस भी में ये बहुत अच्छा एक चीज होती है कि आप वहां पे मैट्रिकुलेशन का रॉलंबर और अपनी डेट बड़ दालके जो आपने फरम सेलेक्ट किया है उसको सेलेक्ट करके आपका पूरा वहां पर डाटा आ जाता है कि किस फोंग के लिए अपने की का पलाई कि आठा था और आपका वाँ पर roll number भी देखने को मिल जाता है, आप अपना result चेक कर सकते हैं, मैं आपको लेके चलते हूँ official website पे, देखें यहाँ पे official website पे आने के बाद आपको यह सारी चीज़े देखने को मिलेंगी, आपको जाना है result वाले section में, जैसे ही result वाले section में यहाँ पे tap जैसे ही भई आप यहाँ से तैप करोगे तो आपके सामने ऐसा कुछ आएगा और यह PDF फोर्म में आपको खोल लेना है यहाँ से और कुछ भी नहीं है मेरे पास अल्रेडी है तो मैं आपना सीधा वाहीं से एक बार चेक करा देते हूं, अब देखें यह है result नोटिस नमबर 11-38, जूनियर कलर, पोस्ट कोड 19-15, इसमें यह बताया गया है कि एड़टाइजमेंट नमबर 1-15 रही थी और इसकी जो क्लोजिंग देट थी, इसकी जो क्लोजिंग देट थी, वो थी 26-11-2015, यह सारा आपका ब्योरा दिया गया है कि 57 वैकेंसी थी, और UR की 30 थी, OBC 15, SCR टेस्टी 4, ठीक है, यह सारा दिया हुआ है, और उसके बाद मैं यहां पर आपको सिधा लेके चलती हूँ, यह देखे, यह क्या है, वन टायर एग्जामिनेशन में 585 कैंडिडेट थे, जो कि शॉट लिस्टेड हुए, स्किल टेस्ट और टैपिंग टेस्ट के लिए, पोस आउट ओ 585 कैंडिडेट में से 385 को यहां पर अपियर किया गया टेस्ट में, और स्किल टेस्ट कंड़क्ट करा गया, फिर उसके बाद 385 कैंडिडेट में से 340 कैंडिडेट ने यहां पर क्वालिफाई गया, the result of स्किल टेस्ट वस डिक्लेर वाइड नॉटिस के द्वारा यह आपका डाला भी गया था 22-3-2021 को और अब देखिए अब क्या है यहां से जो भई यूर केटेग्री में जो लोग यहां से सेलेक्ट हुए हैं यह हैं उनके रोलंबर अब माल लीजिए कि आपको पता ही नहीं है कि आपका रोलंबर क्या था या आप रोलंबर भूल गए हैं तो आप डेट रप्लेस्बी की ओफिशिल वेबसाइट पर जाएए वहां पर अपन कितनी थी मैं दिखा देती हूं 30 ठीक है और OVC काटेग्री से 14 का S.C.C. से 7 स्थ से 4 और पी एच के लिए एक और पी एच एच में काटेग्री के एक फर्दर दा कंडिडेट ओफ एट कंडिडेट जो हैं मतलब यूर के साथ और OVC का एक कंडिडेट है इन यूर कटेग्र और एक ये जो candidate है OBC category से हैं इनका pending है result क्योंकि further scrutiny with regard genuerness of their candidature The selection of above अभी 49 candidate का ही result है जिसमें UR के 22, OBC के 14, SC के साथ ST के 4 Shall be further subject to throw verification of the candidature of the candidate by user department including the identification या identify of the candidate The selection of 49 candidates का ही आपका document का on the basis of they have claim to fulfill the eligibility condition as prescribed The terms and condition of advertisement inviting application the subject to throw verification of the identity with reference to photograph, signature, head writing वगार है आपका application form, आपका admission certificate, the candidature of above candidate are liable to be cancelled by the user department also In case of, अगर भई आपके document verification में अगर कोई भी ऐसी चीज जो की bogus पाईगी जो की फर्जी पाईगी तो आपका यहां पर selection कर सकते हैं यह cancel ठीक है मैं आपको यहां पर बता देती हूं कि और क्या बोला है इनोंने The competent authority of the department concerned shall issue the appointment letter to the candidate after being satisfied about there अगर आपका सब कुछ यहां पर सही पायागा तो आपको यह appointment letter देंगे As down in the recruitment rule and after verification वगेरा होने के बाद ही आपको दिया जाएगा इसमें आपके सारे डोकिमेंट आपका educational qualification एज और essential certificate ठीक है यह पढ़ लिजीएगा भई यह आपके काम का है आपको यहां पर E-to-0 वगेरा यह आपको अपडेट कर देंगे ठीक है यहां पर चेक कर सकते हैं अगर आपने लगाया है तो वो यहां पर भी आपको दिखाना होगा ठीक है उसके बाद सारे information document as furnished in the E-to-0 the original document user department is requested to a certain scrutiny correctness of the same at their armal level before issuing the offer of appointment letter ठीक है यह आप पढ़ लिजीगा यह आपके काम का है तो आप देख लिजीगा कि आपको कैसे यहां पर करना है अगर मैं यहां पर category wise अगर cut off की बात करूँ तो category wise marks जो score हुए है last candidate के द्वारा UR से 150.87, OBC से 141.75, SC से 139.02, ST से 119.7, VH से 109.93 और HH से 79.6 ठीक है यह आपका 16 तारीक तक यहां पर valid रहेगा उसके बाद बिसेबल हो जाएगा लिंक 16 तारीक तक आप यहां पर देख सकते हैं अपना रिजल्स हो अगर किसी का selection हुआ है तो प्लीज कमेंट करके म願いब मैंशना बैएगा खोल टो और हम मैं अपने जाएगा इन आ साथ पर दो सकते हुँआ हैं तब बूशन मोम पर मित कवे और बाら guilty कर देख में मेंशनber कर देख लाएगा जाओ टैटेक है तो फ्लीज सब्सक्राइशननेरे कर में लाजा बलीक ये बीकोर आटेवर एर के